तो हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Watson और क्रिक द्वारा प्रस्तुत Dna Ka Model. आपको चिल्ला चिल्ला के पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये वीडियो पूरा समझ में आने वाला है। अगर वीडियो समझ में ना आए तो वीडियो को डिसलाइक कर देना और चैनल को अब अनसब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो मेरी एक विनम्र निवेदन है आपसे कि कॉपी पेन लेके बैठना और पूरा समझना। और नोट्स के लिए अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट करिए, मैं आपको लिंक भेज दूंगा, आपको नोट्स भी मिल जाएंगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं Watson और क्रिक द्वारा प्रस्तुत Dna Ka Model. तो देखिए आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Dna Ka Model क्या है, ठीक है। Dna Ka Model किसने दिया, कि मतलब कि Watson और क्रिक के द्वारा जो Dna Ka Model दिया गया था उसके बारे में बात करेंगे। तो इसके पहले के वीडियो में आप पढ़ चुके हैं कि डीएनए क्या होता है, डीएनए की संरचना क्या होती है, डीएनए किससे मिलकर बना होता है और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के बारे में। तो यदि आपने उन वीडियो को अभी तक नहीं देखा तो जाइए चैनल पे चेक करिए और उन वीडियो को ज़रूर देखिए, ठीक है। उनमें मैं आपको बेहतर तरीके से डीएनए के बारे में समझाया हूं। तो देखिए, तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Watson और क्रिक द्वारा प्रस्तुत जो Dna मॉडल था। देखिए सबसे पहले बात समझिएगा, एक कॉपी पेन लेके बैठिए, ठीक है। देखिए जब डीएनए की खोज हुई थी, डीएनए की खोज फ्रेडरिक मिशर ने किया था, कहाँ पे, केंद्रक पे किया था और उसको केंद्रक अम्ल बोला था। इसके बाद से फ्रेडरिक मिशर ने कुछ नहीं बताया, ठीक है। इसके बाद दो बहुत अच्छे वैज्ञानिक, संघर्षशील वैज्ञानिक आते हैं जिनका नाम होता है Watson और क्रिक। कब आते हैं? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में डीएनए के मॉडल को लेकर के, ठीक है। अब आपको पता है कि डीएनए कहाँ पाया जाता है, इसके पहले के वीडियो में मैंने बताया है, ठीक है, आप लोग उसको देख लीजिए। डीएनए गुणसूत्र में पाया जाता है, गुणसूत्र केंद्रक में पाया जाता है। तो Watson और क्रिक ने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में अपने Dna Ka Model दिया। कब दिया? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। और उस डीएनए के मॉडल में उन्होंने ये बताया कि डीएनए द्विकुंडलनी होता है। डीएनए द्विकुंडलनी मतलब समझिए ये एक एक कुंडली है, आपस में टिपट गई, आपस में टिपट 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 के टिपट टिपट के बना ली, उसी को बोलते हैं डीएनए, ठीक है। तो डीएनए मतलब कि Watson और क्रिक को इस खोज के लिए उनको नोबेल प्राइज भी मिला। और नोबेल प्राइज कब मिला? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसको, ठीक है। अब हम बात करते हैं Watson और क्रिक के द्वारा जो प्रस्तुत Dna मॉडल था उसमें उन्होंने क्या क्या बताया, ठीक है, क्योंकि उन्होंने बहुत माइन्यूट सी खोज की, बहुत अंदर जाके इस चीज़ को खोजा, ठीक है। तो इसके बारे में उन्होंने बहुत बेहतर तरीके से हम लोगों को समझाया, ठीक है। तो सबसे पहले तो Watson और क्रिक ने हमको बताया कि जो डीएनए होता है, मतलब कि डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। मतलब कि जो डीएनए होता है वो डुअल हेलिक्स होता है। डुअल हेलिक्स का क्या मतलब होता है कि दो दो ठो हेलिक्स होते हैं, दो ठो मतलब कि कुंडलनी टाइप के होते हैं, वो आपस में जुड़े होते हैं, डुअल हेलिक्स होता है, ठीक है। डीएनए डुअल हेलिक्स होता है, ये बताया। अब इसके बाद फिर Watson और क्रिक ने क्या बताया? Watson और क्रिक ने बताया कि डीएनए अणु दो न्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का बना होता है। जो डीएनए अणु होता है वो दो न्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का बना होता है। समझिए जो इसकी ये एक श्रृंखला है, अगर हम एक श्रृंखला को अलग करेंगे तो इसकी श्रृंखला हमको कुछ ऐसे देखने को मिलेगी। तो हम इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे हम न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड। तो इन्होंने बताया कि डीएनए अणु ये हुआ हमारा एक न्यूक्लियोटाइड। अब जब दूसरा न्यूक्लियोटाइड ऐसे हो जाएगा तो वो जब आपस में ये दोनों आपस में मिलेंगे, मिलने के लिए समझिए ये बन गया, समझिए जो दो न्यूक्लियोटाइड जब आपस में मिलते हैं तभी एक डीएनए अणु का निर्माण होता है। अब बात करते हैं भाई ये न्यूक्लियोटाइड क्या है, ठीक है। अब न्यूक्लियोटाइड को अच्छे से समझिएगा। अब देखिए यहां तक का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मैं इसको अब बिटाने वाला हूं, ठीक है। तो देखिए यहां पे समझिएगा कि न्यूक्लियो इस इन, इन, इन्होंने बोला कि डीएनए अणु दो न्यूक्लियोटाइड का बना होता है, मतलब कि एक न्यूक्लियोटाइड ये है, एक न्यूक्लियोटाइड ये है। अब हम समझते हैं भैया कि ये न्यूक्लियोटाइड है क्या। देखिए अब आप लोग समझिएगा कि अब आपने डीएनए तो भाई वाटसन और क्रिक ने बता दिया कि क्या न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है, किससे, न्यूक्लियोटाइड से। अब भाई हम जानते हैं कि ये एक न्यूक्लियोटाइड है, ये दूसरा न्यूक्लियोटाइड है, मतलब कि जो इसकी एक श्रृंखला है उसको हम न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोटाइड। तो अब देखो, अब भाई ये न्यूक्लियोटाइड किस चीजों से मिलकर बना होता है, तो जो न्यूक्लियोटाइड होता है वो न्यूक्लियोसाइड से मिलकर बना होता है। किससे, याद रखना, इसको कॉपी में लिखो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और पता है ये बायोलॉजी मुझे किसने पढ़ाया था, ये बायोलॉजी मुझे एक प्रोफेसर ने पढ़ाया था, ठीक है। देखिए मैं अपने चैनल का एक प्रमोशन कर देता हूँ यहीं पे, आप लोगों को बता देता हूँ कि भाई मेरा एक दूसरा चैनल है Bioaman motivation के नाम से। जब मैं यूट्यूब पे पहली बार आया था तो मैं मोटिवेशन को लेकर ही आया था, ठीक है। मैं पहले मोटिवेशनल वीडियोस बनाता था, लोगों को मोटिवेट करता था, ठीक है। वो तो फिर बाद में मैं एजुकेटर में बदल गया हूँ, ठीक है। तो आप लोग उस चैनल पर जरूर विजिट कीजिएगा और मेरे चैनल पर लिंक भी है उसकी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो न्यूक्लियोटाइड होता है, न्यूक्लियोटाइड किससे मिलकर बना होता है, न्यूक्लियोसाइड से। अब भैया हम तो जान गए कि जो न्यूक्लियोटाइड है ये न्यूक्लियोसाइड से मिलकर बना होता है, लेकिन अब ये भी तो पता करना है कि न्यूक्लियोसाइड है क्या, न्यूक्लियोसाइड आखिर क्या चीज है। तो हम जानेंगे न्यूक्लियोसाइड के बारे में। तो देखिए जो न्यूक्लियोसाइड होता है इसी से मिलकर के न्यूक्लियोटाइड बनता है, ठीक है। अब आप समझ गए यहाँ पे जो न्यूक्लियोसाइड होता है इसी से मिलकर के न्यूक्लियोटाइड बनता है, और जब दो न्यूक्लियोटाइड आपस में मिल जाते हैं तो क्या बना लेते हैं, वो बना लेते हैं डीएनए। क्या बनाते हैं, बनाते हैं डीएनए, ठीक है। अब देखिए अब न्यूक्लियोसाइड के अंदर क्या-क्या प्रेजेंट रहता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि न्यूक्लियोसाइड जो है, न्यूक्लियोटाइड, दो न्यूक्लियोटाइड आपस में मिल गए तो डीएनए बना लिए। अब हम देख लेते हैं कि न्यूक्लियोसाइड के अंदर क्या-क्या प्रेजेंट रहते हैं। तो देखिए न्यूक्लियोसाइड के अंदर पहले तो प्रेजेंट रहता है डीऑक्सीराइबो शुगर, ठीक है, डीऑक्सीराइबो शुगर प्रेजेंट रहती है। इसके बाद फास्फोरिक एसिड जिसका सूत्र होता है एच थ्री पी ओ फोर, इसको लिख लो जल्दी, तुम्हें कोई नहीं बताएगा, और अगर बताएगा भी ना तो ऐसे नहीं बताएगा, ठीक है। डीऑक्सीराइबो शुगर, फास्फोरिक एसिड पाया जाता है और नाइट्रोजिनस बेस होता है, नाइट्रोजनी समक्षार। और मैंने आपको डीएनए के मॉड, जब डीएनए का वीडियो दे रहा था, डीएनए का लेक्चर दे रहा था, उसमें मैंने आपको बताया था जो डीएनए के नाइट्रोजनी समक्षार चार प्रकार के होते हैं, उनकी ट्रिक भी बताई थी, ए जी सी टी, ठीक है।
और आपको मैंने ये भी बताया था कि डीएनए किस किस मतलब किस किस नाइट्रोजनी बेस से जुड़ता है। तो अब यहाँ पे मैं आपको डिटेल नहीं देने वाला हूँ, यहाँ पे मैं शॉर्ट में देने वाला हूँ। देखिए जो डीएनए मॉडल वाटसन और क्रिक ने बताया कि डीएनए दो न्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का मिलकर बना होता है और न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोसाइड से मिलकर बने होते हैं। न्यूक्लियोसाइड में डीऑक्सीराइबोस शुगर, फास्फोरिक एसिड और नाइट्रोजिनस बेस होता है। क्या होता है? नाइट्रोजिनस बेस होता है। बताइए यहां तक समझ में आया? बताइए, समझिए पढ़ाने का मतलब एक बिल्कुल मतलब अच्छा सा वो होना चाहिए, ठीक है, और पढ़ने में भी आप भी रुचि रखो, ठीक है। और बाकी मुझे ये देखिए सब्सक्राइबर्स व्यूवर्स ये सब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मुझसे मतलब नहीं है, ठीक है, बस मेरा पैशन है पढ़ाना, इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अब आप लोग यहाँ तक समझ गए कि भाई न्यूक्लियोसाइड तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। अब ये जब तीन चीज़ें आपस में मिल जाएंगी तो एक न्यूक्लियोसाइड बनाएंगी, समझिएगा एक न्यूक्लियोसाइड बनाएंगी। और जब लाखों न्यूक्लियोसाइड आपस में मिल जाएंगे, आपस में मिलते रहेंगे मिलते रहेंगे मिलते, तो वो क्या बना लेंगे? वो बना लेंगे न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड। और जब दो न्यूक्लियोटाइड आपस में मिल जाएंगे तो वो बना लेंगे डीएनए। क्या बना लेंगे? डीएनए। अब यहां तक बताओ, पहले यहां तक समझ में आया कि नहीं बताओ। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो डीएनए में जो न्यूक्लियोटाइड जो डीएनए के बीच में पाया जाता है, देखिए अब यहां तक का स्क्रीनशॉट लीजिए, अब मैं मिटाता हूं, ठीक है, और अगर नहीं समझ में आया हो तो दोबारा से देख लेना इसको, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया आप लोगों ने, बताइए, चलिए मिटाएं, चलिए देखिए मैं, मैं इसको भी मिटा रहा हूं, ठीक है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, मिटा रहा हूं, ये देखो। एक्चुअली यार कोविड हो गया तो मुझे बहुत ज़्यादा बीमारी हो गई। आपको पता है कि जो डीएनए होता है किससे मिलकर बना होता है? न्यूक्लियोसाइड से, न्यूक्लियोटाइड से। अब न्यूक्लियोटाइड आपको पता है न्यूक्लियोसाइड से मिलकर बना होता है, किससे? न्यूक्लियोसाइड से। और न्यूक्लियोसाइड से बनता है न्यूक्लियोटाइड, और न्यूक्लियोटाइड से बनता है डीएनए। जब दो न्यूक्लियोटाइड आपस में मिलते हैं तो क्या बनाता है? डीएनए बनाता है। यहां तक समझ गए? अब आपको पता हो गया कि डीएनए के न्यूक्लियोसाइड में पेंटोज शर्करा पाई जाती है, फॉस्फोरिक एसिड पाया जाता है, फॉस्फोरिक अम्ल पाया जाता है और नाइट्रोजनी बेस पाया जाता है। अब आपको पता होना चाहिए कि जो डीएनए है, डीएनए जो न्यूक्लियोसाइड है, देखिए जो न्यूक्लियोसाइड है, आप समझिएगा गौर से, न्यूक्लियोसाइड छोटा छोटा होता है, न्यूक्लियोसाइड आपस में जुड़ेगा ना, न्यूक्लियोसाइड को जुड़ने के लिए भी तो कुछ चाहिए, बताइए, न्यूक्लियोसाइड को कुछ जुड़ने के लिए चाहिए ना, तो न्यूक्लियोसाइड जिस चीज से जुड़ा होता है उसको हम बोलते हैं फॉस्फोरिक, फॉस्फोरिक एस्टर बंध। क्या बोलते हैं, लिखिएगा इसको, Watson और क्रिक ने बताया है, ठीक है, मेरे कान में बिल्कुल चुपके से बताया, कैसे, चुपके से, ठीक है। तो देखो फास्फोरिक बंध से द्वारा न्यूक्लियोसाइड जुड़ा होता है। अब आपको पता होगा कि ये न्यूक्लियोसाइड आपस में किसके द्वारा जुड़ा होता है, फास्फोरिक बंध के द्वारा, ठीक है। अब ये दो न्यूक्लियोसाइड हैं आपके पास, किससे जुड़ गए, फास्फोरिक बंध के द्वारा। इसके बाद आपने देखा कि भाई डीएनए के अंदर पाया जाता है एडेनिन, थाइमिन, ये आपस में जुड़े रहते हैं, ग्वानिन, साइटोसिन। अब आपको पता है कि एडेनिन, थाइमिन, ग्वानिन, साइटोसिन ये आपस में किससे जुड़े होते हैं, हाइड्रोजन बंध के द्वारा। अब आपको कभी-कभी ऐसा लगता होगा भाई आपस में जुड़े क्यों हैं, खुल क्यों नहीं जाते हैं, क्योंकि इनके अंदर जैसे हमारी सीढ़ी होती है ना चढ़ने वाली, कौन सी लोहे वाली जो कहीं आप दुकान उकान में देखे हो तो ठीक है, और गांव वाँव में तो वो सीढ़ी रहती है, बांस की रहती है लगाने के, चढ़ने एक छत से दूसरे छत जाने के लिए, ठीक है, तो वो आपस में जुड़ी रहती है। इसी तरह डीएनए है ना, डीएनए की जो न्यूक्लियोटाइड है, न्यूक्लियोसाइड फास्फोरिक बंध से जुड़ा रहता है, फास्फोएस्टर बंध से जुड़ा रहता है, और जो आपस में जो डीएनए जुड़ा होता है उसको बोलते हैं हाइड्रोजन बंध। क्या बोलते हैं, हाइड्रोजन बंध। अब यहाँ पे एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन किससे जुड़ा होता है, हाइड्रोजन बंध के द्वारा। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो देखिए आज मैंने आपको बताया कि Watson और क्रिक ने जो dna model दिया कैसा दिया, ठीक है। अब आप लोग रुकिएगा, मैं आपको इसकी आपको थ्योरी सुनाता हूं, ठीक है। अब आप इसकी थ्योरी समझ लीजिए कि कॉपी में क्या इसकी मैंने थ्योरी लिखा है, और अगर आप लोग चाहते हैं कि सर इसका पीडीएफ भी हम लोगों को चाहिए तो मैं बिल्कुल आप लोगों को पीडीएफ अवेलेबल कराऊंगा, ठीक है। देखिए थ्योरी है कि Watson और क्रिक के अनुसार डीएनए अणु दो लंबी कुंडलनी होती हैं। जो डीएनए अणु होती है दो लंबी कुंडलनी होती हैं जो परस्पर किसी रस्से की भांति आपस में टिपटी होती हैं, आपस में लिपटी होती हैं, ठीक है। इतना आप समझ गए, बताइए, और नहीं समझ में आए तो फिर वीडियो को फिर से देखिए, ठीक है। अब देखिए, अब कह रहे हैं कि प्रत्येक कुंडलनी एक न्यूक्लियोटाइड श्रृंखला होती है। जो प्रत्येक कुंडलनी होती है वो एक न्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला होती है और, और श्रृंखला होती है, और इस श्रृंखला में डीऑक्सीराइबोस शुगर और फास्फोरिक बंध अणुओं की बनी होती है। ये जो श्रृंखला होती है डीऑक्सीराइबोस शुगर और फास्फोरिक बंध की बनी होती है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जो, ये जो श्रृंखला है ना, ये किसकी बनी होती है, फास्फोरिक बंध और शुगर की, पेंटोज शुगर की। कौन सी शुगर की, डीऑक्सीराइबोस शुगर, ठीक है, डीऑक्सी राइबोस शुगर की बनी होती है, ठीक है, डीऑक्सीराइबोस शुगर की बनी होती है। श्रृंखला में सभी न्यूक्लियोटाइड्स एक फॉस्फोएस्टर बंध से जुड़े होते हैं। सभी जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो एक फॉस्फोएस्टर बंध से जुड़े होते हैं और नाइट्रोजनी समक्षार अंदर की ओर होते हैं। दोनों अभिमुख श्रृंखलाओं की नाइट्रोजनी समक्षार इस भांति व्यवस्थित होते हैं कि श्रृंखला का प्यूरिन और पायरिमिडिन, ये जो एडेनिन और ग्वानिन साइटोसिन थाइमिन है ना, ये नाइट्रोजनी बेस है प्यूरिन और पायरिमिडिन, ठीक है।
प्यूरिन और पायरोमिडिन की पायरिमिडिन के सामने रखे होते हैं। उपयुक्त चारों वैज्ञानिक, जो वैज्ञानिक वाटसन और क्रिक थे, है ना, इन्होंने एक्सरे विश्लेषण के द्वारा इन श्रृंखलाओं के एडेनिन और थाइमिन, ग्वानिन, साइटोसिन आपस में किस बेस पर जुड़ते हैं, इसको इन्होंने ज्ञात कर लिया है, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे है इतना ही नहीं, समक्षार आपस में, ये जो समक्षार होते हैं आपस में हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़े होते हैं। कौन से बंध द्वारा? हाइड्रोजन बंध के द्वारा जुड़े होते हैं। समझ में आया आपको? ये समक्षार हाइड्रोजन बंध के द्वारा जुड़े रहते हैं, एडेनिन, थाइमिन, साइटोसिन और ग्वानिन, ठीक है, ये दो हाइड्रोजन बंध के द्वारा बनाकर जुड़े रहते हैं। यही था वाटसन और क्रिक द्वारा प्रस्तुत डीएनए का मॉडल। तो बताइए ये वीडियो कैसा लगा यार। पता है बहुत गर्मी है, इतनी गर्मी में मैं आज आप लोगों को पढ़ाया, सोचिए लाइट ना होने की वजह से, ठीक है, कूलर और एसी वगैरह कुछ यहाँ पे चल ना पाई इस वजह से, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं इसी जोश के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, all the best.